अगर आप अपने लिए अपने loved ones के लिए accurate predictions करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे doubts आ रहे हैं, जो clear नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं Watch my free training program जिसका link आपको नीचे description box में मिल जाएगा Hello everyone, मैं हो Kiran Shapuri और यह है आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading तो अगर आप जानना चाहते हैं कि April month में आपके partner की आपके लिए इस relationship के लिए क्या energies रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है कौन सी छोटी छोटी सी बाते हैं, जिनका खयाल रखके आप April month की energies को बदल सकते हैं अपनी love life को भैतर कर सकते हैं, तो यह reading आपके लिए है और इस reading को आप किसी भी sign के हिसाब से देख सकते हैं फिर चाहें वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशी हो, आपका moon sign हो या फिर आपका sun sign हो तो चली जी शुरू करते हैं April 2024 की Love Tarot Reading तो चली एक in series आप लोगों के लिए देखेंगे April 2024 में आपकी love life में क्या हो रहा है में पास यहाँ पे तीन set of cards हैं फर्स set of cards में हम आपकी energies देखेंगे, सेकेंड set of cards में आपके partner की energies देखेंगे और थर्ड set of cards में हम देखेंगे कि finally April month में क्या हो रहा है तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए हाँ पे सबसे पहले cards में दिख रहे हैं Knight of Pentacles and Still Hope और ये cards कहते हैं कि पीछे हो सकता है आपके और आपके partner में कुछ issues, कुछ मसले रह रहे थे क्योंकि देखें आपके partner की energies देखें तो यहाँ पे Still, Hurt and Eight of Souls के cards हैं तो फिर से मैं कहूंगी कि कोई चीज आप दोनों के बीच में जरूर रही है जिसकी वज़े से कुछ time से April starting में आपके partner hurt हैं और कहीं आप थोड़ा सा pause लेते हुए दिख रहे हैं शायद आप चीजों को और अच्छे से समझना चाहते हैं या फिर आप किसी भी level पे किसी भी तरीके का risk नहीं लेना चाहा रहे हैं आप बहुत ही safe, secure होके आगे बढ़ना चाहा रहे हैं और हो सकता है कि कुछ situation, कुछ circumstances ऐसे रहे हो या फिर अभी भी हैं जहाँ पे उमीद खोना, hopeless होना बहुत ही normal है और इसी reason की वज़े से हो सकता है, आपके partner काफी hopeless हो रहे हैं आपके partner उमीद खो रहे हैं, लेकिन आप फिर भी उमीद रखते वे दिख रहे हैं आपके लिए still hope का card कहता है, जो भी आप दोनों के बीच में अगर चल रहा है या फिर circumstances, situation की वज़े से issues मसले हो रहे हैं आप cancerians hope नहीं छोड़ते वे दिख रहे हैं आप ना उमीद नहीं होते वे दिख रहे हैं आप उतने मायूस नहीं होते वे दिख रहे हैं हाला कि यहाँ पर devil का card बहुती clearly कहता है कि stress, tension जरूर आप महसूस कर रहे हैं लेकिन hopeful रहते वे दिख रहे हैं यानि कि उमीद रखते वे दिख रहे हैं साथी साथ बहुत safe, बहुत secure होके चीजों को आगे बढ़ाना चाहा रहे हैं किसी भी तरीके का risk नहीं लेना चाहा रहे हैं और इसलिए हो सकता है कि April starting में आप थोड़ा सा pause लें कहीं mid April के लिए the devil का card pressure, tension की बात करता है और यहाँ पे सब concerns के लिए different reasons रहेंगे लेकिन दिखिए devil के नीचे gossip का card कहता है एक major reason concerns आप लोगों के लिए stress, tension का रह सकता है कि लोग क्या कहेंगे हो सकता है कि अगर आप social media पे काफी active है celebrity हैं तो आप उस तरीके का एक gossip से डर रहे हैं कि पतनी आपके बारे में social media पे क्या लिख दिया जाएगा और अगर आप celebrity नहीं है या फिर otherwise भी आप किसी चीच से, किसी gossip से मैं कहूंगी डरते वे दिख रहे हैं उसरा reason devil का card कहता है आप थोड़े से obsessive हो रहे हैं आप थोड़े से possessive हो रहे हैं एक jealousy वाला factor भी आपकी तरफ से रह सकता है और इसलिए शायद थोड़े से controlling dominating हो रहे हैं या फिर ऐसी energies आपके partner की हैं और इस वज़े से आपको tension stress हो रहा है जो भी हो कहीं end April के लिए move on and six of pentacles reverse के cards कहते हैं कि जो भी situation है आप उससे आगे बढ़ना चाह रहे हैं अब देखें move on का card अगर हम literally देखें तो relationship को end करके आगे बढ़ने की बात करता है क्योंकि यह general reading है मैं बिल्कुल भी नहीं कहूंगी कि सब cancerians की love life में ऐसी situation है बट यह किसी चीछ से move on करना चाह रहे हैं कभी-कभी होता है ना बहुत जादा एक ही negative situation में हम stuck हो जाते हैं हमें लगता है बस अब जो भी हो इस situation से आगे बढ़ना है तो इस तरीके की energies हो सकती है कुछ के लिए या फिर मैं कहूंगी इका दुक्का के लिए यह भी हो सकता है कि मन ही मन आप relationship से move on करना चाह रहे हैं और शाहिद इसी लिए या फिर otherwise आप अपने partner को या तो बहुत जादा किसी चीज को लेकर convince कर रहे हैं यह आपके partner के ऐसी energies हैं क्योंकि यह card आपके लिए है तो आपके लिए जादा रहता हुआ दिख रहा है कि किसी चीज को लेकर आप अपनी self respect को compromise कर रहे हैं self respect को इतनी एहमियत आप नहीं दे रहे हैं और बहुत जादा अपने partner को या खुद को convince करते हुए दिख रहे हैं और अब देखते हैं कि आपके partner की क्या energies हैं तो मैंने आपको बताया ही कि आपके partner के लिए eight of swords, eight of swords sorry reverse नहीं है still hurt के cards बहुत एक clearly कहते हैं कि किसी चीज को लेकर बहुत दुखी है, mayous है या फिर बहुत एक तकलीफ महसूस कर रहे हैं या बहुत hurt वो होते होगे दिख रहे हैं और इसलिए या फिर otherwise भी काफी नाउमीद होते होगे दिख रहे हैं और इसलिए यहां फिर otherwise भी take off का काट कहता है कि इस relationship को end करके आगे बढ़ने का एक खयाल उनके मन में आ रहा है देखिए मैं बहुत clearly कह रही हूँ कि ऐसा वो करते वे नहीं दिख रहे हैं बट एक खयाल एक सोच उनके मन में आती भी दिख रही है कि इस relationship को end कर दें या फिर आगे बढ़ें या future के बारे में सोचें और जादा relationship से आगे बढ़ने के बारे में सोचते वे दिख रहे हैं लेकिन ऐसा वो करते वे नहीं दिख रहे हैं क्योंकि high priestess का card कहता है कि mid April में या April मन्त में थोड़ा सा वो withdraw कर सकते हैं थोड़ा सा आपको उनकी तरफ से ऐसे लग सकता है कि उतने action initiatives नहीं ले रहे हैं जितने वो लेते हैं उतना एक enthusiasm excitement नहीं उनकी तरफ से आप महसूस करेंगे आपको ऐसे लग सकता है कि enthusiasm excitement थोड़ा सा missing है या फिर low है and काफी समझदारी के साथ काफी wisdom के साथ वो चीजों को deal करना चाहा रहे हैं कहीं देखिए आपके partner भी impulsive नहीं होना चाहा रहे हैं जल्दबाजी नहीं करना चाहा रहे हैं बहुत सोथ समझ के चीजों को करना चाहा आपके partner कहीं literally आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं अब बहुत सारे concern सोचेंगे कि आगे किस तरफ को बढ़ रहे हैं relationship को छोड़कर या फिर relationship में आगे बढ़ रहे हैं तो बहुत सारे chances हैं कि relationship में वो आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि returning का card बहुत ही clearly कहता है जो भी आप दोन relationship में वापिस आना चाहा रहे हैं और उसी से ही related action initiatives ले रहे हैं in fact मैं कहूंगी आपके उपर इस relationship के उपर उन्हें काफी confidence आता हुआ दिख रहा है वो काफी sure होते हुए दिख रहे हैं और आप उनकी strength बनते हुए दिख रहे हैं और इसी confidence के साथ वो इस relationship को next level पर लेकर जान हैं अब देखते हैं कि April मंत में क्या हो रहा है क्योंकि अभी तक हमने आपकी energies individually देखी और आपके partner की देखी तो देखिए starting April बहुत great नहीं जा रहा है और आप दोनों के cards भी बहुत great नहीं है आपके तो फिर भी ठीक हैं आपके partner की तो बिलकुल भी energies April starting में कुछ time से ठीक नहीं रह रहे होंगी और ऐसा ही April starting में आप लोगों के लिए रहता हुआ भी दिख रहा है यहां पे three of wands reverse का card कहता है किसी चीज का इंतजार है किसी चीज का weight है और जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है कहीं present moment पे उतनी focus नहीं कर रहे हैं कहीं current situation इतनी एहमियत नहीं रखती हुई दिख रही है future के बारे में ज्यादा सोच रहे हैं long term planning ज्यादा कर रहे हैं long term goals ज्यादा बना रहे हैं and lunch breaks work affairs का card कहता है क्यों सकता है या तो अपने professional front में बहुत focus कर रहे हैं या फिर और लोगों से in a healthy way मिल रहे हैं या फिर कुछ cancerians और उनके partner के लिए हो सकता है healthy flirting कर रहे हैं और yes again मैं कहूंगी कि professional front पे हो सकता है ज्यादा focus कर रहे हैं या पर eight of pentacles all you see is love के card भी इसी चीज़ को confirm करते हैं या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक अपने professional front पे ज्यादा focus कर रहे हैं उसको काफी आहमें दे रहे हैं या फिर आप दोनों relationship पे effort कर रहे हैं और बहुत ही devoted बहुत ही dedicated सा effort रहता हुआ दिख रहा है और या आप दोनों में से किसी की energy हो सकते हैं लेकिन cancerians आपकी जाधा रहते भी दिख रही हैं क्योंकि आपके यहाँ पे night of pentacles and the devil के cards हैं और दिखे deeper level के लिए all you see is love का card कहता है कि man ही man आप दोनों ही एक दूसरे के लिए बहुत प्यार महबत महसूस कर रहे हैं in fact सिरुफ और सिरुफ लव प्यार ही दिख रहा है जो भी खामिया है गलतिया है आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जनकी नहीं देख पा रहे हैं और शायद इसी लिए दिखे बहुत ही practical बहुत रियलिस्टिक तरीके से effort कर रहे हैं commitment आप दोनों एक दूसरे को या फिर आप दोनों में से कोई एक दूसरे जनको देते हुए दिख रहे हैं और बहुत एक grounded वाली energies हैं बहुत एक फिर से मैं कहाँगी concrete level पे चीज़ें होती हुई दिख रही हैं वेना ऐसे concrete level पे मतलब सिर खयालों में चीज़ें नहीं हो रही हैं realistic level पे आप दोनों के बीच में चीज़ें कहीं positively होती हुई दिख रही हैं deeper level के लिए happy days ahead का card कहता है कैसे आप दोनों का relationship better हो कैसे एक happiness is relationship में रहे उसके उपर practical realistic तरीके से आप दोनों effort कर रहे हैं या फिर जो भी आप दोनों के बीच में end April में हो रहा है मन ही मन आप दोनों को महसूस हो रहा है येस अब अच्छे दिन आने वाले हैं या फिर अच्छे दिन जरूर आएंगे तो ये था consideration आप लोगों के लिए April 2024 की love tarot reading और अगर ये reading आपके साथ resonate करी है आपको आपके सवालों का जवाब मिला है तो इस channel को like share or subscribe जरूर करें